ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। हमारे पास large infinitely large metallic plates होती है। अब इनफाइनाइट बना नहीं सकते, इसलिए इस तरीके से छोटी छोटी बनाई है। और अगर मैं इसके ऊपर कोई चार्ज दे दूं इस तरीके से, प्लस क्यू मान लो मैंने यहाँ पर दे दिया है, तो चार्ज किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता है। देखो हमारे पास कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होना चाहिए। तो अगर कंडक्टर की बात करो, मान लो ये हमारे पास कंडक्टर है, कंडक्टर के अंदर मान लो थोड़ा सा चार्ज हमारे पास इस तरीके से आता है, थोड़ा सा चार्ज इस तरफ आ जाता है। इस वाले पॉजिटिव चार्ज के कारण इस तरफ हमारे पास कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, वो हो जाएगा sigma upon two epsilon naught. और इस तरफ कितना होगा, वो हो जाएगा इधर वाला sigma upon two epsilon naught. क्योंकि इनफाइनाइटली चार्ज प्लेट्स में हमारे पास इस डिस्टेंस का कोई वेरिएशन नहीं होता, तो आप यहाँ पे समझ सकते हो कि अगर मैं चार्ज प्लेट के अंदर कोई भी पॉइंट ले लूँ, हर एक पॉइंट के लेफ्ट साइड में जितनी चार्ज डेंसिटी होगी उतनी ही राइट साइड में होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर मान लो हमारे पास टोटल चार्ज क्यू था, तो इसके लेफ्ट साइड में जितना चार्ज होगा उतना ही राइट साइड में होना चाहिए। तो यहाँ पर आ जाता है हमारे पास कितना आ जाता है, क्यू बाय टू, यहाँ पर भी आ जाता है क्यू बाय टू, इस तरीके से ये आ जाएगा प्लस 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 प्लस, यहाँ भी plus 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 plus, इस तरीके से। तब इसमें सवाल किस तरीके के बनते हैं, देखो यहाँ पे ऐसा बोला जाएगा, मान लो हमारे पास यहाँ पर है टेन कूलम का चार्ज, यहाँ पर है टू कूलम का चार्ज, बताओ यहाँ पर टोटल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज किस तरीके से होने वाला है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर इस तरीके से देखो, अब इस लाइन के इस तरफ और इस तरफ टोटल चार्ज बराबर होना चाहिए। तो हमारे पास टोटल चार्ज कितना है, यहाँ पर है टेन, यहाँ पर है टू, टोटल कितना हो गया ट्वेल्व। ट्वेल्व का हाफ इधर होगा, हाफ इधर होगा, तो यहाँ पर आ जाता है हमारे पास इस तरफ सिक्स कूलम। ठीक, अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पर टेन था, सिक्स इस तरफ आ गया, तो यहाँ पर कितना आने वाला है, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फोर कूलम। अगेन इस वाली पे आओ, इस कंडक्टर के लेफ्ट साइड में जितना चार्ज है उतना ही राइट साइड में चार्ज होना चाहिए। टोटल हमारे पास चार्ज कितना है, टेन प्लस टू, तो इसके राइट साइड में आना चाहिए टोटल सिक्स कूलम यहाँ पे आएगा। इसके लेफ्ट साइड में कितना आएगा, देखो यहाँ पर टोटल चार्ज हमारे पास था टू कूलम, सिक्स कूलम हमने इस तरफ डाल दिया, तो इस तरफ अब माइनस फोर कूलम आएगा, माइनस फोर कूलम। चेक कर सकते हो आप, यहाँ पर इस तरीके से डिवाइड कर दो, देखो इधर टोटल छः है, यहाँ पे four minus four and six, total कितना हो गया सिक्स। सिमिलरली आप इसके दोनों तरफ देखोगे, इधर भी छः है और इन तीनों का सम मिला करके अभी भी छः है। ऐसे कितनी भी प्लेट्स हो सकती हैं, आपको ये चेक करते जाना है, एक किसी भी प्लेट के लेफ्ट साइड में जितनी भी प्लेट्स हैं सबका मिला के और राइट साइड में जितनी भी प्लेट्स हैं सबका मिला करके चार्ज बराबर होना चाहिए। इस तरीके से आप इसको अप्रोच करोगे।
ये जो छोटा सा वीडियो अभी आपने देखा वो एक छोटा सा पार्ट है एक बहुत ही प्यारे से फिजिक्स के फुल सिलेबस क्रैश कोर्स का, जिसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों की कंप्लीट फिजिक्स कवर कराई गई है। इसी तरीके से Colourful Notes के साथ में, जिनकी पीडीएफ तो एक्चुअली आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। कहाँ से डाउनलोड करना है? J E dot crashup dot in, link मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाओ, FREE PYQs को डाउनलोड करो, प्रिंट लो, अपनी अच्छे से तैयारी करो। उसमें बहुत सारे PYQs भी हैं। और अगर आप चाहते हो कि उन्हीं नोट्स के साथ में जैसे हम पढ़ रहे थे अभी वैसे ही पूरी फिजिक्स आप मेरे साथ पढ़ना चाहते हो सिर्फ चालीस दिनों में, तो आ जाओ। इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का Complete Syllabus है, वही लिंक है J E dot crashup dot in. साथ में मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब करना। हम मिलेंगे कंप्लीट कोर्स में।